Rahul है। आज हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में। हमने इससे पहले इंटरनेशनल रिलेशन स्टार्ट कर दिया था और 2.1 से हमने स्टार्ट कर लिया था। तो आज सेकंड पार्ट है, इसमें हम कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट पार्ट में हमने 2.3 तक कवर कर लिया था। अब 2.4 में हम स्टार्ट करेंगे। पूरी प्लेलिस्ट है मेंस 365 के नाम से। अक्टूबर नवंबर का Current Affairs है। India-Russia Military Cooperation है ये। Recently twenty first India Russia summit हुआ था। दोनों कंट्रीज़ ने एक 10 साल की डिफेंस कोऑपरेशन पैक्ट साइन करा था, जो ऑन गोइंग बात चल रही है S four hundred air defence system के बारे में। क्या है इसका इम्पोर्टेंट है India Russia defence system cooperation का। इंडिया और रशिया का जो प्रिंसिपल है बहुत इंपॉर्टेंट है प्रिंसिपल, हाँ, कि किस प्रिंसिपल पे हमारी रिलेशनशिप बेस्ड है। म्यूचुअल ट्रस्ट है, respect for each others national interest है, सिमिलैरिटीज़ है पोजीशन में बड़े सारे इंटरनेशनल रीजनल इश्यूज़ पे। दोनों नेशंस लॉन्ग स्टैंडिंग और टाइम टेस्टेड पार्टनर्स है। 1971 में treaty of peace friendship cooperation sign हुई थी, जिसके बाद रिलेशन जो है दोनों के बहुत स्ट्रॉन्ग हुए थे और 2000 में स्ट्रैटेजिक पार्टनर भी बन गए थे। इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा ही है। 2021 में जो समिट हुई है वो एक स्टेप फॉरवर्ड है टू प्लस टू डायलॉग का, जो फॉरेन और डिफेंस मिनिस्टर्स के बीच में एक्सचेंज करते हैं व्यूज़ ग्लोबल और रीजनल पॉलिटिकल सिक्योरिटी डेवलपमेंट में। डिफेंस सिक्योरिटी कोऑपरेशन की बात करें तो इंडिया रशिया ने जो उनकी बड़े सारे डायमेंशन है इसमें बड़ी सारी चीज़ें आती हैं, बट ये सिर्फ लिमिटेड नहीं है आर्म्स ट्रेड तक, क्योंकि आप देख सकते हो इंडिया का जो बिगेस्ट सप्लायर है ऑब्वियसली रशिया है, 68% में आप देख सकते हो यहाँ पे। बड़े सारे डायमेंशन है इसके साथ भी। और इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे यूएस है सेकंड पोजीशन पे, फिर इसराइल है और फिर अन्य देश है। इंडिया रशिया रिलेशनशिप की बात करें तो इंडिया रशिया बायलैटरल ट्रेड भी है, 8.1 बिलियन का होता है। इंडिया एक्सपोर्ट करता है 2.6 बिलियन का और इंपोर्ट मतलब रशिया से लेता है 5.48 बिलियन का। इंडिया रशिया कोलैबोरेशन भी बड़े सारी जगह होता है, जैसे यूएन में होता है, जी ट्वेंटी में होता है, ब्रिक्स में होता है, एससीओ में होता है। ठीक है। मिलिट्री और मिलिट्री टेक्निकल कोऑपरेशन जो है एक मेजर पिलर है स्पेशल प्रिविलेज स्ट्रैटेजिक पार्टनर का, जो इंडिया रशिया के बीच में होता है। इंडिया ने परचेज करा है मिग 21 रशिया से 1962 में, और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये दिखाता है रिलेशनशिप कितने फ्रेंडली थे, कितने वार्म थे, और जो कॉमनैलिटी है इंटरेस्ट का वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड हुआ है। कोऑपरेशन जो है अदर आर्म फोर्सेस में प्रमोट करते हैं, लाइसेंस प्रोडक्शन, मेंटेनेंस और रिपेयर करते हैं ऑपरेशन इंडिया में। इसके अलावा 2009 में बायलैटरल इंटरगवर्नमेंटल मिलिट्री और टेक्निकल कोऑपरेशन साइन हुआ था 2011 से 20 में।
आज के टाइम पे जॉइंट रिसर्च है, डेवलपमेंट प्रोडक्शन है एडवांस डिफेंस टेक्नोलॉजी या सिस्टम के बीच में, और ये सब्सिक्वेंट एक्सपोर्ट करता है mutually friendly friendly third countries, जो एक डिफाइन करता है फीचर इंडिया रशिया डिफेंस का और सिक्योरिटी कोऑपरेशन का। इसमें एग्जांपल दिया है जॉइंट वेंचर है जो प्रोड्यूस करता है ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम का। इसके अलावा जेवी करता है मैन्युफैक्चर ए के सीरीज़ को, असॉल्ट राइफल्स को, जो कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम के अंडर आता है। इसके अलावा शेयर होल्डर्स जो अग्रीमेंट करते हैं आपके जेवी में, वो मैन्युफैक्चर करते हैं का two two six T helicopters India में। रिसेंटली बड़े सारे सैंक्शंस हुए थे जो यूएस लगा रहा था, सिंस जो आपका रशिया के अगेंस्ट ये यूएस है और इंडिया सप्लाई ले रहा था एस फोर हंड्रेड की, तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, क्योंकि इंडिया ने ऑब्वियसली इंडिया के रिलेशन जो रशिया के साथ वो अनबॉन्ड है, तो यहाँ पे यूएस के रडार में इंडिया आ गया था, तो वो भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। हमने पांच एस फोर हंड्रेड रेजिमेंट लिए हैं, ठीक है, तो ये इसी चीज़ को हम डिस्कस करते हैं। S four hundred air defence system एक advance mobile air defence missile system है वर्ल्ड में। इसमें चार डिफरेंट मिसाइल्स हैं जो इंगेज करती है enemy aircraft, ballistic missile, airborne warning और कंट्रोल सिस्टम। मल्टीपल रेंजेस पे है। कार्टसा की बात करें, countering American adversary through sanctions act enact हुआ था यूएसए के द्वारा 2017 में। इम्पोज करता है सैंक्शन तीन देशों में, रशिया, ईरान, नॉर्थ कोरिया। इसके अलावा तीन नेशंस हैं यहाँ पे जो इम्पोज करते हैं सैंक्शन अदर कंट्रीज़ में, जो डील करते हैं इन नेशंस में, ये लाते हैं आपके एस फोर हंड्रेड डील जो इंडिया और रशिया के बीच में है इसके ऑर्बिट के अंडर। बट यूएस अफोर्ड नहीं कर सकता कि वो एलिनेट करे एक स्ट्रेटजिक एलाई या एक डिफेंस मार्केट जैसे इंडिया है। इसकी वजह से यूएस लॉ मेकर्स जो है इंट्रोड्यूस कर रहे हैं एक बिल जो सैंक्शन करती है वेवर, अवॉइड करती है retaliatory US action actions on India. But ये टाइम ही बता पाएगा कि यूएस कब अपनी पॉलिसी बदल दे, वो भी एक चीज़ है। मेजर अग्रीमेंट जो इंडिया और रशिया के बीच में होता है ट्वेंटी फर्स्ट समिट में, जो अभी हाल ही में न्यूज़ में है। मेजर अग्रीमेंट साइन हुआ था दो नेशन के बीच में, जिसमें जॉइंट प्रोडक्शन होता है more than six lakhs A K two zero three assault rifle, जो advance self reliance defence manufacturing sector पे है। प्रमोट करते हैं ग्रेटर इकोनॉमिक कोऑपरेशन टारगेट इसमें रहता है, वो इंक्रीज करती है बायलैटरल ट्रेड थर्टी एट बिलियन का, और Bilateral Investment है आपका फिफ्टी बिलियन का by twenty twenty five. R B I और bank of Russia jointly respond कर रहे हैं अगेंस्ट साइबर अटैक्स। ये जॉइंटली फाइट कर रहे हैं against terrorist organisation like I S I, al Qaeda, L E T and drug trafficking और ऑर्गेनाइज क्राइम जैसी चीज़ों पे।
इसके अलावा चेंजिंग डायनामिक्स और डिफेंस सिक्योरिटी कोऑपरेशन की अगर बात करें तो एस फोर हंड्रेड सिग्निफाई करता है इंडिया और रशिया का रिलेशनशिप। जो चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर है वो भी एक चीज़ है कि अभी बायलैटरल बाइपोलर वर्ल्ड जो है वो राइज कर रहा है नया, जिसमें यूएस और चाइना है ग्लोबल पावर, और यहाँ पे राइवलरी भी है दोनों की। रशिया जो है चाइना की तरफ बढ़ रहा है ऑब्वियसली। जिस यहाँ पे एक और चीज़ है कि इंडिया चाइना का भी इशू चल रहा है, तो वो भी एक कॉन्सर्न है। इंडिया बहुत ज़्यादा क्लोज जा रहा है यूएसए की तरफ, जो कि एक टेंशन दे सकता है रशिया और यूएसए के, वो भी जो है। तो इंडिया को यहाँ पे डिप्लोमेटिकली देखना पड़ेगा, स्टेबल जो है पॉलिसी रखनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा। इसके अलावा जियो स्ट्रैटेजिकल इंटरेस्ट भी है, रीजनेबल शिफ्ट है इंडिया का approach from inward looking, strategical as well as economical, और नॉन अलाइंड नेशंस है यहाँ पे, ओल्ड कॉमनैलिटीज़ है इंटरेस्ट का दोनों नेशन के बीच में, और रिप्लेस होते हैं डाइवर्जन जियो स्ट्रैटेजिकल इंटरेस्ट में। यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि इंडो पैसिफिक रीजन में इंडिया ने ज्वाइन करा है क्वाड फ्री में, और ये ओपन इंडो पैसिफिक रीजन है जिसमें जापान, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया भी आता है। यूरेशियन रीजन की बात करें तो कॉमनैलिटी है इंटरेस्ट की इंडिया और यूरोप के बीच में, जो काम कर रही है ग्रोइंग चाइनीज़ स्ट्रैटेजिक असर्टिवनेस इस रीजन में। इकोनॉमिक रिलेशनशिप की बात करें तो अनलाइक इंडिया रशिया, जिसमें बायलैटरल ट्रेड जो है 7.5 बिलियन का है, इकोनॉमिक रिलेशन जो है आपका यूएसए के साथ और चाइना के साथ वो ज़्यादा डाइवर्स है और डीपर है। फॉर एग्जांपल 2014 में रशिया और चाइना ने साइन करी 400 बिलियन की गैस डील। सिमिलरली इंडिया और यूएसए ने 2020 और 21 में 80.5 बिलियन का साइन करा है, ठीक है, जिसमें 13.8 बिलियन की तो एफडीआई है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। मॉडर्नाइजेशन डाइवर्सिटी के साथ ये भी इम्पोर्टेंट है कि मॉडर्नाइज और डाइवर्सिफाई करना है from Soviet era Russian military equipment. India ने एक्सपैंड करा है defence purchases from other nation, जिसमें फ्रांस, इसराइल और यूएसए भी आते हैं। 2016 और 2020 के बीच में ही रशिया ने अकाउंट करा है 49% इंडिया का जो आर्म परचेज है इन कंपैरिजन टू 70% जो 2011 और 15 के बीच में as per the SIPRI fact sheet. 2014 में रशिया ने रिमूव करा है इट्स सेल्फ इम्पोज सैंक्शन जो आर्म्स सेल पे है पाकिस्तान में, कंसिडरिंग जो वार्निंग आ रही है इंडियन डाइवर्सिफिकेशन पे। लेटेस्ट या वे फॉरवर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लेटेस्ट डिफेंस कोऑपरेशन जो पीरियड है 2021 से इकतीस तक का, ये एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक स्टेप लाता है फॉरवर्ड टुवर्ड्स ऑनगोइंग इंगेजमेंट जो दोनों नेशन के बीच में हो रहा है। ये सिनर्जी ऑफ इंटरेस्ट देखता है और ऑपरेशन देखता है जो स्टैंड करता है फोर्सेस। और यहाँ पे बड़ी सारी चीज़ें, जैसे पहला है न्यू थिएटर है कॉमन इंटरेस्ट का, यहाँ पे कोलैबोरेशन होता है बायलैटरल और रीजनल इश्यूज़ पे।
और ये एक नया थ्रेट लाता है कोऑपरेशन, जैसे यूरेशियन रीजन हो गया, आर्टिक हो गया, अफगानिस्तान हो गया, as a part of shared common responsibility global peace and stability पे। Regular NSA level security dialogue जो है कुछ इशू पे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये इन्हांस करते हैं स्ट्रेटेजिक अंडरस्टैंडिंग या कोऑर्डिनेशन जो कोऑपरेशन का है। इसके अलावा अपग्रेड करता है defence cooperation through make in India. ये प्रमोट करता है जॉइंट डेवलपमेंट को प्रोडक्शन वेपन्स का, जिसमें नीश डोमेन्स आते हैं वेपनरीज का, प्रमोट करते हैं सेल्फ सफिशिएंसी, रिड्यूस करते हैं इंडिया का dependence on others for modernisation and diversify under make in India. इसके अलावा जॉइंट मैन्युफैक्चर है स्पेयर पार्ट्स का, लॉजिस्टिक सपोर्ट का। यहाँ पे लार्ज पार्ट है आपका इंडिया डिफेंस इक्विपमेंट का है, रशिया से आता है। दोनों नेशन ने जॉइंटली मैन्युफैक्चर करा है स्पेयर पार्ट्स का और प्रमोट करते हैं रेसिप्रोकल लॉजिस्टिक सपोर्ट, एनहांस करते हैं मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन को भी। अपग्रेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, यहाँ पे अपग्रेड करना चाहिए रिलेशनशिप को भी, दोनों राज्यों के, सॉरी, दोनों देशों के बीच में रिलेशन और स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और वर्क करना चाहिए रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर पे, ठीक है, कि इंटरनेशनल ऑर्डर को देखें, ग्रेटर कोऑपरेशन होना चाहिए यूएन जैसे फॉरम में या ब्रिक्स या एससीओ जिसमें हम कॉमन है। इंटरनेशनल ऑर्डर को ज़्यादा देना चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी, वो है India-Middle East पे। तो इंडिया यूएसए के साथ और दो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ, जिसमें इसराइल और यूएई है, वो एक न्यू जॉइंट वर्किंग ग्रुप को इन्हांस करना है कोऑपरेशन और पार्टनरशिप सेटअप कर रहा है, ठीक है ना। सिग्निफिकेंस क्या है इस ग्रुपिंग का, जैसे इंडिया पैसिफिक क्वाड है, जो नया मिडिल ईस्ट का ग्रुप बनेगा वो कन्वर्जेंस होगा बिटवीन इंडिया एंड यूएस का इंटरेस्ट जो एशिया में लाई करता है। ये एक फंडामेंटल शिफ्ट है इंडिया का फॉरेन पॉलिसी में मिडिल ईस्ट में, तो इम्पोर्टेंट बन जाता है। जो डिस्टेंस है यूएस से अगर रखे तो इसराइल और पर्शियन गल्फ से, तो रीजनल इशू अगर आप ये देखो कि अगर डिस्टेंस रखें यूएस से, इसराइल से और पर्शियन गल्फ से, तो ये स्टेट करता है रीजनल इशू जो कि लॉन्ग है इंडिया के डिफ़ॉल्ट मोड में मिडिल ईस्ट में, और ये हाईलाइट करता है कि इंडिया अभी रेडी है कि वो बायलैटरल रिलेशन को कंडक्ट करे सेपरेट सिलोसिस में, जो कि हो इंटीग्रेटेड रीजनल पॉलिसी की तरफ। इसके अलावा जो इनिशियल फोकस है मिडिल ईस्ट क्वाड जो है इकोनॉमिक इश्यूज है रादर देन स्ट्रेटेजिक वंस, जहाँ पे जो फॉर्मेट है वो लेवरेज करता है कॉम्प्लीमेंट्री कैपेबिलिटीज़ कुछ एरियाज़ में, जैसे एनर्जी हो गया, क्लाइमेट हो गया, ट्रेड हो गया, रीजनल सिक्योरिटी हो गया।
इसके अलावा डायनामिक्स जो चेंज हो रहे हैं India-Middle East रिलेशन में, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया का जो deep historical association civilization contact है, कल्चरल एक्सचेंज है, शेयर्ड कॉलोनियल पास्ट है, स्ट्रगल्स है इंडिपेंडेंस का, जिसमें वेस्ट एशियन नेशन में आता है। यहाँ पे इंडिया का जो फॉरेन रिलेशन है वो आपका रीजन है, इन्वॉल्व हुआ है, इवॉल्व हुआ है कुछ बड़ी सारी चीज़ों में, जिसमें है पहला पास्ट में इंडिया को डेवलप करना पड़ेगा economically made Middle East increasingly जो इम्पोर्टेंट है, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है for source for fuel imports और इंडिया का लेबर और रेमिटेंसेस। इसके अलावा जो सऊदी अरेबिया, ईरान, कतर है, उन्हें एक वाइटल सप्लायर्स सेटअप करे हैं हाइड्रोकार्बन्स के। सिंस जो ऑयल है वो बूम हुआ था नाइनटीन सेवेंटीज़ में, तो नंबर ऑफ़ इंडियंस जो रह रहे हैं और काम कर रहे हैं अरब गल्फ स्टेट में, जैसे सऊदी अरेबिया आता है, कुवैत आता है, कतर आता है, बहरीन आ गया, ओमान आ गया, यूएई हो गया, वो राइज कर रहे हैं। इसके अलावा जो ग्रोइंग Indian Diaspora है, इंडिया government ने इस्टेब्लिश करा है ministry of overseas Indian affairs 2004 में। कुछ इंटरेस्ट कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया के रिलेटिव साइलेंस में, जो रिलेशन है अरब अपराइजिंग में 2011 में है ये, और अपोजिशन देता है जितने भी फॉरेन इंटरवेंशन है मिडिल ईस्ट में। इसके अलावा प्रेजेंट की बात करें तो इंडिया फॉलो कर रहा है सेम कोर्स को, बट इंटेंसिफाई कर रहा है अप्रोच थिंक वेस्ट पॉलिसी में। फोकस कर रहा है तीन मेन एक्सिस पे, एक तो अरब गल्फ कंट्रीज हो गया, इसराइल हो गया और ईरान हो गया। जो इंटरप्ले है नेशन के बीच में ऑफर करते हैं इंडिया को नए एवेन्यूज़ पे, जो कोऑपरेशन पे दिखता है other than traditional focus on energy and labour. यहाँ पे बड़े सारे न्यू एरियाज है कोऑपरेशन में, जिसमें बड़े सारे कंट्रीज़ हैं। जैसे इसराइल की बात करें तो इंडिया ने defence, agriculture, science and technological relationship establish करे इंडिया ने इसराइल के साथ, ठीक है, जो डेमोन्स्ट्रेट करता है ग्रेटर सिंपैथी इंडिया की तरफ इन कश्मीर। इसके अलावा ईरान की बात करें तो बड़े सारे प्रोजेक्ट है, जैसे international north south transport corridor, Chabahar port का वगैरह। ईरान एक वाइटल रोल प्ले करता है जो एनहांस करता है इंडिया की सिक्योरिटी सेंट्रल और साउथ एशिया में, और कंटेन करता है इंडिया का मेन राइवल पाकिस्तान को, ठीक है। और यहाँ पे ऑफर करता है counter weight to China rising regional presence. इसके अलावा बड़ी सारी कंट्रीज है जैसे इराक हो गया, यूएई हो गया, सऊदी अरेबिया, ये पोटेंशियल पार्टनर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं। यहाँ पे जो रिलेशन है इंडिया और सऊदी अरेबिया का वो इम्प्रूव हुआ है कुछ सालों में, और बड़े सारी चीज़ें इंक्रीज़ हो रही है। नंबर ऑफ़ इंडियन पिलग्रिमेज है जो परफॉर्म कर रहे हैं हज को सऊदी अरेबिया में। इसके अलावा जॉर्डन की अगर हम बात करें, जो जॉर्डन है वो सप्लाई करता है रॉक्स फॉस्फेट, जो कि लिंक है आपका पैलेस्टाइन के साथ।
जीसीसी कंट्रीज़ की बात करें तो वो रिकग्नाइज कर रही है पोटेंशियल डेंजर्स जो आपकी इस रीजन में है Pakistani sponsor terrorism against India. इसके अलावा हम बात करते हैं constant associate with the think west policy. तो इसराइल ने इम्प्रूव करा है स्टेटस विद अरब जो कि इंड्योर करेगा। रिवाइवल है सपोर्ट का from Palestine by wider Arab public जो प्रेशर ला रही है गल्फ रिजीम में कि वो रिवर्स करे करंट रीअप्रोचमेंट जो है इसराइल के साथ, जो इम्पैक्ट कर सकता है इंडिया का रिलेशन जो है, क्योंकि इंडिया बहुत ज़्यादा क्लोजनेस बना रहा है इसराइल के साथ। इसके अलावा वॉशिंगटन ने फैसिलिटेट करा है 2020 का अब्राहम अकॉर्ड जो कि नॉर्मलाइज करता है रिलेशनशिप इसराइल और यूएई के साथ। इसके अलावा यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है इंडिया का जो इंगेजमेंट है ईरान के साथ चाबहार क्या वो अनलाइकली है कि वो एलिमिनेट करेगा Pakistan China option. This is to यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, this is due to the modest scale of India efforts in Central Asia and Middle East. यहाँ पे uh, बहुत ही कम एफर्ट्स हैं इंडिया की तरफ से सेंट्रल एशिया, मतलब मॉडेस्ट है, ज़्यादा नहीं है कंपेयर कि चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है बहुत ज़्यादा है। पॉसिबिलिटी है जो कोऑपरेशन ईरान और पाकिस्तान का जो है यहाँ पे, और यूएस का जो सैंक्शन है एग्जिस्टिंग अपकमिंग प्रोजेक्ट्स पे वो डीरेल कर सकता है इंडिया के एफर्ट्स को। तो यहाँ पे ये भी चीज़ है। इंडिया ईरानियन अग्रीमेंट जो चाबहार पे हुआ है वो डिले हो चुका है बिकॉज ऑफ यूएस सैंक्शन, जो क्योंकि आप सभी को पता है यूएस सैंक्शन जो कर रहा है यूएस ईरान रिलेशनशिप की वजह से, उसमें बहुत दिक्कत आ रही है। इसके अलावा वल्नरेबिलिटीज़ जो है Indian Diaspora इस रीजन में, ये एविडेंट है कि कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के टाइम पे रीजन में नेशनलिज्म बढ़ गया है, प्रोटेक्शनिज्म बढ़ गया है, तो इसी वजह से चीज़ें ज़्यादा जो है अलग हो गई है एम्प्लॉयमेंट के रिगार्डिंग। इसके अलावा जो इंडिया का ससेप्टिबिलिटी है टू रीजनल कॉन्फ्लिक्ट वो भी बहुत ही कम कंट्रोल है। इसमें सऊदी और ईरानियन राइवलरी जो है और बॉयकॉट कर रहे हैं कतर को by Saudi Arabia, UAE. Saudi Arabia और यूएई एक इम्पोर्टेंट है, डिस्ट्रस्ट करते हैं ईरान को और कतर को for their support for Islamist group. ठीक है कि यहाँ पे भी ये भी है कि ईरान और कतर सपोर्ट करते हैं इस्लाम को, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को। अर्ली यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसराइल जो है ईरान को सस्पेक्ट करता है कि ये हमास और हिजबुल्लाह को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये चीज़ है यहाँ पे। बाकी बॉक्स को देख लेते हैं हम। यहाँ पे मिडिल ईस्ट रीजन आप देख सकते हो, टर्की है, सीरिया है, इराक है, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट है, आपका जॉर्डन भी है यहाँ पे।
यमन है, ओमान है, यूएई है, ईरान है, कुवैत है यहाँ पे, बहरीन भी है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो बॉक्स है यहाँ पे, हाँ रीसेंट टाइम में क्या हुआ है, इकोनॉमिक डाइवर्सिफिकेशन हुई है गल्फ इकोनॉमिक्स में। सऊदी अरेबिया का जो विजन 2030 है, इसने एक एस्केलेशन क्रिएट करी है पेस ऑफ इंगेजमेंट। जो मेजर ऑयल कंपनीज है इस रीजन में, आरामको और एडनॉक डीपन कर रहे हैं इंगेजमेंट जो इंडिया इंडियन कंपनीज के साथ कर रहे हैं पब्लिक और प्राइवेट में। इंडिया का जो पैंडेमिक रिस्पॉन्ड है इस रीजन में, ये प्रोवाइड कर रहा है मेडिसिन को, सेंड कर रहा है मेडिसिनल प्रोफेशनल्स को। इंडिया ने रिसेंटली रिवाइव करा है इसका फ्री ट्रेड नेगोशिएशन यूएई और इसराइल के साथ। और ग्रोइंग मल्टी फैसेट पार्टनरशिप है India Middle East कंट्रीज़ के साथ। ये रीजन ऑफर करता है रियल अपॉर्चुनिटी जहाँ पे इंडिया ग्रो कर सकता है, डेवलप कर सकता है मल्टी म्यूचुअली बेनिफिशियल वे में। तो ये इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए भी। नेक्स्ट है आपका कंटिन्यूएशन में न्यूज़ है Indian Diaspora Gulf Countries में UN department of economic and social affairs की रिपोर्ट के हिसाब से, जिसका टाइटल है, टाइटल बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल माइग्रेशन 2020, इंडिया लार्जेस्ट डायस्पोरा पॉपुलेशन है 18 मिलियन की इन द वर्ल्ड, ठीक है, जिसमें लार्जेस्ट प्रोपोर्शन जो है गल्फ कंट्रीज़ में है, ठीक है। और क्या न्यूज़ में है कि 9.3 मिलियन इंडियंस जो रह रहे हैं और काम कर रहे हैं गल्फ कंट्रीज़ में, उसमें सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट है यूएई, उसके बाद आता है सऊदी अरेबिया, फिर कुवैत, ओमान और फिर लास्ट में कतर। तो आप ये देख सकते हो गल्फ कंट्रीज़ का 70% जो है ब्लू कॉलर वर्कर्स है और रिमेनिंग जो है वो स्किल्ड प्रोफेशनल है। मेजर फैक्टर जो कंट्रीब्यूट करता है इस डायस्पोरा का, पहला इंडिया का जो सिविलाइजेशन लिंक है अरब कंट्रीज के साथ, वो ज़्यादा स्ट्रेंथन कर रहा है पीपल को कि वो कांटेक्ट बनाए रहे। जैसे Indian astronomy, numeral science, Ayurveda, इनने अट्रैक्ट करा है बड़े सारे अरब ट्रैवलर्स को इस इंडिया में कि वो आए, और बड़े सारे इंडियन मर्चेंट्स गए थे अरब कंट्रीज़ में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से। इसके अलावा ऑयल बूम जो है 1973 का, और जो ग्रोथ हुई है ऑयल इंडस्ट्री की इस रीजन में, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक पुल फैक्टर क्रिएट करता है जहाँ पे बड़े सारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो कि अरेंज करते हैं वर्कर्स के लिए from the oil field to skilled engineers जो अट्रैक्ट करते हैं इंडियन वर्कफोर्स को। फैक्टर्स जो डायस्पोरा बनाते हैं इस गल्फ में एक एसेट की तरफ, पहला है सोर्स ऑफ इनकम।
रेमिटेंसेस जो भेज भेजे जाते हैं Indian Diaspora, वो कंट्रीब्यूट करता है significantly Indian foreign exchange earning में। मतलब कि जो लोग काम कर रहे हैं वो अपने फैमिली को पैसा भेजते हैं तो वो रेमिटेंसेस कहलाते हैं जो बाहर से आते हैं। ठीक है, तो वो जीडीपी को इम्प्रूव करते हैं और क्योंकि फॉरेन फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग के थ्रू आते हैं वो, और ये कंडीशंस भी इम्प्रूव करते हैं माइग्रेंट फैमिलीज़ की। जो टोटल शेयर है रेमिटेंसेस का जो गल्फ कंट्रीज से आता है वो फोर्टी बिलियन का है, तो ये बहुत ज़्यादा है, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है total remittances received in twenty eighteen. तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा सोशल रेमिटेंसेस की बात करें जिसमें न्यू आइडियाज़, नॉलेज, स्किल्स आती है, ये भी फैसिलिटेट करते हैं माइग्रेंट्स इस रीजन में। इसके अलावा सॉफ्ट पावर एडवांटेज भी है यहाँ पे। Indian Diaspora बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो स्प्रेड करता है inherent source of soft power जैसे yoga, Ayurveda, sports, Bollywood across the Middle East. इसके अलावा स्ट्रैटेजिक एज भी इम्पोर्टेंट है। लॉन्ग टाइम प्रेजेंस है इन डायस्पोरा का जो हेल्प करता है, एंकर करता है बायलैटरल रिलेशन को, प्रोवाइड करता है टेंजिबल बेनिफिट। यहाँ पे एग्जिस्टेंस है ह्यूज इंडियन कम्युनिटी सऊदी अरेबिया में, अरेबिया में, और ये कंट्रीब्यूट करती है ECONOMY को, इंकरेज करती है Saudi Arabian government to improve ties with India. Factor जो डायस्पोरा को गल्फ में एक एसेट बना लिए, ये हमने देख लिया है। अब फैक्टर्स जो लाइबिलिटी है इंडियन government की, हमें ये देखना है। तो पहला यहाँ पे है रिस्पॉन्सिबिलिटी जो government की है कि वो प्रोटेक्ट करे वायलेशन जो ह्यूमन राइट्स पे हो रहा है माइग्रेंट वर्कर्स का। माइग्रेंट्स जो है फेस कर रहे हैं इश्यूज, बहुत सारी चीज़ें जैसे कफाला एम्प्लॉयमेंट सिस्टम जो इस रीजन में चलता है उसकी वजह से एक्सप्लॉयटेशन होता है वर्कर्स का इसमें अरब नेशंस में। तो कफाला सिस्टम के अंडर क्या होता है, जो स्टेट डेलीगेट्स हैं, जो प्राइवेट एम्प्लॉयज़ हैं अथॉरिटी में, जो माइग्रेंट वर्कर्स पे वो देखते हैं इमिग्रेशन को और एम्प्लॉयमेंट स्टेटस को। इस सिस्टम में जो स्टेट डेलीगेट करता है जितने भी प्राइवेट एम्प्लॉयर्स को है, उनके पास अथॉरिटी होती है over the migrant workers immigration. तो अपने हिसाब से जो प्राइवेट एम्प्लॉयर्स है वो देखते हैं और एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है वो सब। इसके अलावा यहाँ पे लूजिंग स्ट्रैटेजिक अपर हैंड भी है। इंडिया की एबिलिटी है कि वो मैन्यूवर करे स्ट्रैटेजिकली, जो कि रिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पे स्ट्रैटेजिक अपर हैंड ये है कि अगर इंडिया कुछ करता है तो शायद एक डर है कि जो लेबर है ये भेज दे गल्फ स्टेट्स, जिससे इंडिया का रेमिटेंसेस कम हो सकता है।
और इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कंडीशन इम्प्रूव करने की जो वर्किंग कंडीशन है, इसमें गल्फ स्टेट की भी कोऑपरेशन चाहिए। तो वेलफेयर जो है डायस्पोरा में प्रोवाइड करता है एक लेवरेज गल्फ स्टेट्स का जब इंडिया नेगोशिएट करता है। इसके अलावा इकोनॉमिक इश्यूज़ की अगर बात करें तो कुछ फैक्टर्स जैसे economic slow down, falling oil prices, pandemic situation, बड़े सारी चीज़ें डिमांड करती है रिन्यूएबल एनर्जी, ये भी बहुत ज़्यादा प्रेशर ला रही है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ वेस्ट एशिया में। इसकी वजह से एक लार्ज इन्फ्लक्स होगा माइग्रेंट्स का इंडिया में। इसमें एग्जांपल दिया है टोटल एट लाख इंडियंस जो है फोर्स्ड हुए थे कि वो छोड़ दे Kuwait. As at national assembly committee ने अप्रूव करा है एक ड्राफ्ट एक्सपैट कोटा बिल जो कि रिड्यूस करता है नंबर ऑफ फॉरेन वर्कर्स जो गल्फ कंट्रीज़ में काम कर रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा सिक्योरिटी इश्यूज भी है क्योंकि आइस आइसिस का जो कहर है वो बढ़ रहा है, थ्रेट बहुत बढ़ रहा है इनसे, तो इसी वजह से सिक्योरिटी थ्रेट भी बढ़ रहे हैं Indian Diaspora में। इंडियन government ने अंडरटेक करे बड़े सारे रेस्क्यू ऑपरेशन ताकि वो हेल्प करे, एग्जीक्यूट करे इंडियंस को जो इस सिचुएशन में फंसे हैं। यहाँ पे एग्जांपल दिया है ऑपरेशन राहत जो इंडियन government ने करा है इन यमन, ठीक है, ये एक एग्जांपल है। इनिशिएटिव जो वेलफेयर और एम्प्लॉयमेंट की देखता है गल्फ डायस्पोरा में, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रोटेक्ट करता है rights of Indian workers Gulf region में। बड़े सारे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है साइन हुए थे इंडिया और गल्फ कंट्रीज़ के बीच में। कंट्रीज़ इन रीजन में बड़े सारे स्टेप्स लिए हैं जो रेक्टिफाई करते हैं कफाला सिस्टम को, जिसमें आता है implementation the wages protection system in 2019 और इशू करता है एंटी डिस्क्रिमिनेशन रेगुलेशन। इसके अलावा हेल्थ सेफ्टी नेट्स की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल कम्युनिटी वेलफेयर फंड और प्रवासी भारतीय बीमा योजना हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जो इंश्योर करती है कि वो सेफ रहे और उनको बेसिक नेसेसरी प्रोवाइड हो। प्रपोजल जो अलाउ करता है प्रॉक्सी वोटिंग, ये बिल अमेंड करता है आरपीए को जो पास हुआ था लोक लोकसभा के द्वारा, वो एक्सटेंड करता है वोटिंग राइट्स ओवरसीज़ इंडियंस के लिए। लास्ट पॉइंट इसमें है रेगुलर विजिट जो है प्राइम मिनिस्टर के जो गल्फ में और कॉन्सिक्वेंट इंटरेक्शन जो है Indian Diaspora का, उनने एक फ्रेश करा इस रिलेशनशिप को जो इंडियन और मिडिल ईस्ट के बीच में है। वे अहेड में जो मेंटेनेंस है लेबर ट्रेड का इंडिया के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये इंडिया के इंटरेस्ट में भी है ऑब्वियसली। एड्रेस करता है डायस्पोरा वेलफेयर कंसर्न जो एक नेशनल प्रायोरिटी है। दूसरा एक साउंड बायलैटरल लेबर पॉलिसी होनी चाहिए जो एड्रेस करे बड़े सारे इश्यूज जो कंसर्न हो रहे हैं इंडियन लेबर वर्किंग जो इस रीजन में काम कर रहे हैं म्यूचुअल बेनिफिट के लिए, ठीक है। ये एक अपॉर्चुनिटी भी राइज करेगा इन फ्यूचर।
तो यहाँ पे दो न्यूज़ और बची है, उसका ये कवर हो जाएगा पूरा। Bilateral Investment Treaties की हम बात करें तो यहाँ पे जो ये न्यूज़ है, स्टैंडिंग कमेटी एक्सटर्नल अफेयर्स ने सबमिट करी है report India and bilateral investment treaties. Bilateral investment treaties में बिट में जो है इंटरनेशनल अग्रीमेंट है जो कि इस्टेब्लिश हुए है, उसका टर्म्स एंड कंडीशन जो है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट होता है यहाँ पे नेशनल और, अ, कंपनीज के बीच में जो एक स्टेट का होता है in another state to promote एक और प्रोटेक्ट करते हैं एफडीआई को दोनों की टेरिटरी में। बीआईटी क्या होता है? Bilateral Investment Treaties. ये बेसिकली मिनिमम गारंटी स्टैब्लिश करता है दोनों नेशन के बीच में regarding the treat, treatment of foreign investment. इसमें नेशनल ट्रीटमेंट भी आता है जो होती है treatment foreign investors at par with domestic companies. Second है फेयर और इक्विटेबल ट्रीटमेंट होता है यहाँ पे जो इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग होता है। इसके अलावा प्रोटेक्शन दी जाती है फ्रॉम एक्सप्रोप्रिएशन, मतलब कि ये लिमिट करता है उस कंट्री को, कंट्री की एबिलिटी को to take over foreign investments territory में। और लास्ट है प्रोटेक्ट करता है इन्वेस्टर्स के राइट को भी, ठीक है ना। अ, ये एक alternative dispute resolution mechanism establish करता है जहाँ पे इन्वेस्टर कर अप्रोच कर सकता है international centre for the settlement of the investment dispute I C S I D, rather than कि वो सू कर रहा है, अ, नेशन में, अपने खुद के कंट्री में, अपने खुद के कोर्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे इसको ये एज अ कोर्ट समझ लीजिए, ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मतलब कि आप कोर्ट के बाहर, अ, आपका जो मैटर है वो सॉ-, सॉल्व हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्वेस्टर्स के राइट यहाँ पे सॉल्व हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पे पच्चीस सौ बी आई टी एक्टिव है आज के टाइम पे, और यहाँ पे United Nation Conference on Trade and Development maintain करता है इस डेटाबेस को जो बड़े सारे, अ, स्टेट्स के बीच में। क्वेश्चन आता है इंडिया का एक्सपीरियंस क्या है बी आई टी की तरफ। तो इंडिया ने साइन करा है पहला बी आई टी यू के के साथ नाइनटीन नाइन्टी फोर में, उसके बाद एटी थ्री कंट्रीज के साथ साइन करा है। ये बी आई टी जो नेगोशिएट होते हैं ये बेस्ड है Indian model B I T of nineteen ninety three में। इसके अलावा जो ये बी आई टी है ये मेजर ड्राइवर्स है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का, जो दो हज़ार एक से दो हज़ार बारह के बीच में हुआ है। दो हज़ार ग्यारह में इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल ने ऑर्डर करा है कि इंडिया को पे करना पड़ेगा फोर पॉइंट टेन मिलियन का, और यहाँ पे Australian dollars to white industries जो है उसके अंडर आती है नाइनटीन नाइन्टी नाइन के Indo Australian B I T. Simultaneously India ने स्टार्ट करा है कि वो मतलब उसको पैसा मिला है मल्टीपल नोटिस के अंडर, बी आई टी के under, due to the retrospective taxation debacle and the cancellation of two G licence by Supreme Court. इसके अलावा यहाँ पे श-, ये शॉक्ड हुए हैं बाय द अवार्ड और नोटिस, तो इसीलिए इंडिया ने फिर बाद में रिवाइज करी अपनी मॉडल बी आई टी, अ, पॉलिसी दो हज़ार पंद्रह में।
उसके बाद से ही इंडिया ने साइन करा है नई बी आई टी चार कंट्रीज के साथ और टर्मिनेट करा है पुरानी B I T seventy seven countries के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे यो आप ये समझिए सीधे सीधे 2011 के बाद जब ये दिक्कत आई इंडिया को कि इंडिया को बहुत पैसे से देना पड़ा, तो इंडिया को बहुत सारे नोटिस आने लगे बी आई टी के अंदर, इस जो कि रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन पॉलिसी थी या कैंसिलेशन थी, और इसी वजह से बड़ी दिक, सारी दिक्कत आने लगी। इसी वजह से मॉडल बी I T twenty fifteen आया। तो मॉडल बी I T क्या है ट्वेंटी फिफ्टीन का, वो एक नी जर्क रिएक्शन है टू वाइट इंडस्ट्रीज केस और बड़े सारे नोटिस जो इंडिया ने रिसीव करें। इसके इसके रिजल्ट में क्या हुआ, एक सोल फोकस जो है लिमिट करता है लाइबिलिटी होस्ट स्टेट का और रेज करता है बार्स रिक्वायर्ड जो क्लेम लाता है बी I T through provision, जिसमें आते हैं पहला narrow definition of investment. India propose करता है narrow enterprise based definition investment के लिए, जहाँ पे आ, सिर्फ फॉरेन जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो प्रोटेक्ट होते हैं इस ट्रीटी के अंदर और वो प्रिक्लूड करते हैं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। उनका जो इंटरेस्ट है डेप्ट सिक्योरिटीज़ में, इंटेंजिबल राइट्स में, वो डेफिनेशन में है इन्वेस्टमेंट की। इसके अलावा एग्जॉक्शन है डोमेस्टिक रेमेडी का, यहाँ पे मॉडल बी I T mandate करता है एग्जॉक्शन डोमेस्टिक रेमेडी जो इनिशिएट करता है इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग को। ये बहुत ही कम करता है, इंक्रीज़ करता है कॉन्फिडेंस फॉरेन इन्वेस्टर्स में। अगर बात करें ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट के हिसाब से, तो इंडिया का जो रैंक है 163 है आउट ऑफ 190 कंट्रीज़, जो कि आपका होता है in case of enforcing contracts. इसमें one thousand four hundred forty five days लगते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के। Wide discriminatory powers to the host state की अगर हम बात करें तो होस्ट स्टेट यूनिलैटरली एक्सक्लूड करता है कोई भी डिस्प्यूट जो कि हो रहा है from the jurisdiction of a tribunal merely by asserting the conduct in question is a subject matter of taxation. ठीक है, रिकमेंडेशन क्या है इस कमेटी की? इस कमेटी ने ऑब्जर्व करा है बड़े सारे नंबर ऑफ बी I T जो साइन किए गए हैं इंडिया के द्वारा 2015 के बाद, और बड़े सारे नेगोशिएशन जो है इनएडुकेट है कि वो अट्रैक्ट कर रहे हैं एफ डी I को जो रिक्वायर्ड है। कमेटी रिकमेंड करती है, इसलिए कमेटी रिकमेंड करती है कि जो नए बी I T है वो साइन करना पड़ेगा प्रायोरिटी सेक्टर्स में इंडिया जो करना चाहिए। इसके अलावा ड्राफ्ट करना चाहिए B I T, B I T जो ड्राफ्ट हो कोई भी एम्बिग्यूटी ना हो, यहाँ पे कोई भी over broad interpretation over broad interpretation नहीं देना चाहिए ट्राइब्यूनल के द्वारा। इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट जो हुआ और जो भी क्लेम्स हो वो भी सॉर्ट होने चाहिए। अब्यूज़ ऑफ सर्टन प्रोविजन जो इन्वेस्टर्स है वो नहीं होना चाहिए। रिवाइव करना चाहिए मॉडल को, नए एक्सपीरियंस जो गेन हुए हैं डिस्प्यूट में जो बीआईटी में अराइज होते हैं, और इनकॉर्पोरेट करना चाहिए बेस्ट प्रैक्टिसेस प्रोविजन जो बीआईटी से अडॉप्ट कर सकते हैं एडवांस कंट्रीज़। इसके अलावा जो टाइमली सेटलमेंट है इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट का वो भी होना चाहिए थ्रू प्री आर्बिट्रेशन कंसल्टेशन और नेगोशिएशन। डेवलप करना चाहिए लोकल एंड, एंड एक्सपर्टीज़। हाँ, तो यहाँ पे डेवलपिंग लोकल एक्सपर्टीज़, तो लोकल एक्सपर्टीज़ में यह है इन्वेस्टमेंट आर्बिट्रेशन होना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए new Delhi international arbitration centre जो कि वर्ल्ड क्लास आर्बिट्रेटर सेंटर होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है रिफॉर्म लाना चाहिए डोमेस्टिक जुडिशियल सिस्टम में। कुछ स्टेप्स लिए गए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस तरफ, जो कि कमर्शियल कोर्ट एक्ट 2015 का है और अमेंडमेंट जो आर्बिट्रेशन और कंसिलिएशन एक्ट 1996 में है। इसके अलावा कंक्लूजन की बात करें तो इंडिया इमर्ज करेगा as a capital exporting nation. Make in India policy भी बहुत सही रहेगी और इसका गोल जो है सभी को पता है 5 ट्रिलियन ECONOMY का जो गोल रखा है 2025 तक अचीव करने का है। ग्लोबल कंपनीज कॉन्टेम्पलेट करेंगी बड़े सारे इन्वेस्टमेंट जो कि होगा और वो शिफ्ट कर रही है चाइना से। और ये एक अपॉर्चुनिटी है कि हम रिवाइज करें अपना मॉडल बीआईटी और रादर हम इनवर्ड लुकिंग प्रोटेक्शनिज्म पॉलिसी को ना देखें क्योंकि उससे नुकसान ही होगा आगे जाके। तो इसमें यही कह रहा है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है 2.7 पे India's Development Cooperation बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे enhancing the efficiency India India's Development Cooperation endeavour करता है बड़े सारे चैलेंजेस जो कि लास्ट 10 डेकेड्स या उससे भी ज़्यादा डेकेड्स में हुए हैं। जो फर्स्ट एफर्ट था इंडिया के तरफ से वो इम्पोर्टेंट है कि शेप करता है आपका फ्रेमवर्क इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन जो कि हुआ था 2003 से ही with the announcement of India's development initiative IDI। इसकी बाद से ही India development economic assistance scheme भी लॉन्च हुई थी 2005 में, जो कि क्रेडिट लाइंस पे देखती है। 2007 में government ने सस्पेंड करा है आईडीआई को। फिर government ने अनाउंस करा था कि हम India international development cooperation agency बनाएँगे, जो कि कभी हुआ नहीं। तो यहाँ पे कोई clear lack of firm institutional foundation नहीं है जो सपोर्ट करता है इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन। तो इंडिया के पास एक विजन होना चाहिए कि वो सब्सटैंशियल डेवलपमेंट एजेंडा करे जो पोजीशन करता है उसको एज अ ग्लोबल पावर, जिसमें इंटरेस्ट भी हो और वो बियॉन्ड जाए इट्स इमीडिएट नेबरहुड।
इस चीज़ को अचीव करने के लिए यहाँ पे एक अर्जेंट नीड है कि वो पुश करे रिफॉर्म्स की तरफ, जो एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर पे है डेवलपमेंट कोऑपरेशन में। इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन की अगर हम बात करें तो Indian model of development cooperation एक कॉम्प्रिहेंसिव है, इन्वॉल्व करता है मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट्स, जिसमें ग्रांट इन एड आता है, लाइन ऑफ क्रेडिट आता है, कैपेसिटी बिल्डिंग आता है, टेक्निकल असिस्टेंस आता है। डिपेंड करता है प्रायोरिटीज़ पार्टनर कंट्रीज़ की। इंडिया का जो डेवलपमेंट कोऑपरेशन है वो अरेंज करता है कॉमर्स टू कल्चर, एनर्जी जो इंजीनियरिंग पे है, हेल्थ टू हाउसिंग है और आईटी टू इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्पोर्ट्स टू साइंस है और डिजास्टर रिलीफ और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, जो कि रेस्टोरेशन की बात करता है, प्रिजर्व करता है कल्चर और हेरिटेज असेट। इसके अलावा इंडिया का जो डेवलपमेंट कोऑपरेशन है उसके जो ऑब्जेक्टिव है वो साउथ टू साउथ कोऑपरेशन में बेस्ड है। एक टेक्निकल कोऑपरेशन टूल है जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज़ है ग्लोबल साउथ के। इसके अलावा यहाँ पे एलोकेशन जो है बजट का वो कम है, लेस देन वन परसेंट है इंडिया का ओवरऑल बजट पे, जो कि सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूशन है as compare to other country, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया जिसका पॉइंट टू टू परसेंट है, या साउथ कोरिया हो गया। इसके अलावा यहाँ पे डेवलपमेंट पार्टनरशिप एडमिनिस्ट्रेशन है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के अंडर ही है और ये रिस्पॉन्सिबल है overall management coordination administration. Last couple of years में इंडिया ने असिस्ट करा है बड़े सारे डेवलपिंग कंट्रीज़ को बड़ी सारी टाइम पे। इसमें जो एवरेज है इंडिया प्रोवाइड करता है डेवलपमेंट असिस्टेंस 6.48 बिलियन का है, जिसमें वो रिसीव करता है 6.09 बिलियन का हर साल from key partners as official development assistance. ODA involve करता है फाइनेंशियल और टेक्निकल हेल्प जो कि एक कंट्री देता है दूसरी कंट्री को, असिस्ट करता है सोशल इकोनॉमिक और डेवलपमेंट में और रिस्पॉन्ड करता है डिजास्टर में एंड सेविंग द कंट्री। इसके अलावा जो इंडिया के एफर्ट्स हैं वो भी इम्पोर्टेंट है जो डेवलप करते हैं कोऑपरेशन। तो यहाँ पे आई टी ई सी है, Indian technical economic cooperation programme. India का कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव जो कॉन्स्टिट्यूट हुआ था 1964 में, एक इमर्जेंट प्रोमिनेंट है यहाँ पे डेवलपमेंट कोऑपरेशन का 2015 में। यहाँ पे इंडिया एड मिशन की बात करें तो नेपाल में लॉन्च हुआ था 1952 में। New emerging strategic technology nest जो है ये फैसिलिटेट करता है कोलैबोरेशन फॉरेन कंट्रीज के साथ। ये एडवांस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है और ये जोग्राफिकल डिवीजन सॉरी <coughs> डिवीजन पे बेस्ड है बेटर कोऑर्डिनेशन के लिए। इथोपिया जो कि अफ्रीका में है, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसमें एक जगह है। यहाँ पे आप देखो तो इंडिया का जो प्रोवाइड करता है बेटर क्वालिटी जम प्लाज्मा, एक नई टेक्नोलॉजी है जो प्रोसेस करता है और एक्सेस देता है मार्केट को। यहाँ पे आप देखो तो ये बड़े सारे डेवलपमेंट एंडेवर करता है जितने भी पार्टनर्स हैं अफ्रीका और एशिया में भी।
यहाँ पे नीड है इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन एजेंसी में। एवोल्यूशन है जियो पॉलिटिक्स में, फ्यूचर इकोनॉमिक डिप्लोमेसी एजेंसी जो लोकेट है, नई जियो पॉलिटिकल डायमेंशन जो कि जाती है बियॉन्ड। इम्पल्स है यहाँ पे बैंडविंग कॉन्फ्रेंस की 1955 में सेटअप कर रहे हैं कोऑपरेशन एशिया और अफ्रीका में कॉलोनियल और पोस्ट कॉलोनियल एरा में। पोस्ट पैंडेमिक अपॉर्चुनिटी की बात करें तो पोस्ट पैंडेमिक कंट्रीज़ जो है एक्सप्लोर कर रही है बड़े सारे वेज जो कि ये इनोवेट करे आपका डेवलपमेंट कोऑपरेशन एफर्ट्स। इसके अलावा यहाँ पे इंक्रीज़ करे स्कोप ऑफ डेवलपमेंट कोऑपरेशन जो कि हायर इकोनॉमिक ग्रोथ पे हो और राइज करे ट्रेड को, इन्वेस्टमेंट फ्लोज को इमर्जिंग मार्केट्स पे और डेवलपिंग इकोनॉमीज पे। इसके अलावा इन्हांस करते हैं बायलैटरल रिलेशन। तो इंडिया का जो डेवलपमेंट कोऑपरेशन है वो एक तरफ जा रहा है जो कि ज़रूरत है ड्रिवन अप्रोच की, जहाँ पे जो मीटिंग है जो पार्टनर कंट्रीज़ की डेवलपमेंट की ऑब्जेक्टिव की है वो साथ साथ चले इंडिया के ऑब्जेक्टिव के साथ, ताकि बायलैटरल रिलेशन बढ़े थ्रू प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट। इसके अलावा इफेक्टिव अकाउंटेबिलिटी एवाल्यूशन फ्रेमवर्क भी होना चाहिए जहाँ पे इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन ज़्यादा ग्रो करे, स्पेंडिंग जो हो पब्लिक स्क्रूटनी के अंडर आए। यहाँ पे एक इफेक्टिव अकाउंटेबिलिटी होना चाहिए, एवाल्यूशन फ्रेमवर्क भी होना चाहिए। वे फॉरवर्ड की बात करें तो इंडिपेंडेंट डेवलपमेंट पार्टनरशिप एजेंसी होती है जो प्रपोज करती है बड़े सारे एंटिटीज एड्रेस करे बेटर डिलीवरी। सेकेंड है एंगेज करे नए एक्टर्स के साथ जिसमें सिविल सोसाइटी और प्राइवेट सोसाइटी सेक्टर आते हैं। थर्ड है प्रोवाइड करे आपकी हैंड हैंड होल्डिंग जो कि सिलेक्ट परफॉर्म करे इंडिया का सोशल एंटरप्राइज को, ऑपरेट करे बड़े सारे कंट्रीज़ में, फैसिलिटेट करे आपकी डेवलपमेंट पार्टनरशिप इंडिया और अदर कंट्रीज़ के साथ। इसके अलावा पार्टनर कंट्रीज़ जो कॉम्बैट कर रही है नेचुरल डिजास्टर जैसे नेपाल हो गया, पॉलिटिकल और ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जैसे मालदीव्स हो गया, अफगानिस्तान हो गया, बिल्ड करे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर केनिया या मडागास्कर जैसे कंट्रीज़ में। इसके अलावा इंडिया का डेवलपमेंट कोऑपरेशन एक्ट 2022 एक अपकमिंग डेवलपमेंट कोऑपरेशन एक्ट है जो कि रिफ्लेक्ट करेगा फोकस्ड बेस्ड चीज़ों पे जो एड्रेस करता है ग्लोबल क्राइसिस में। इसके अलावा यहाँ पे रीस्ट्रक्चर कर रहा है डेवलपमेंट फाइनेंस अपैरेंटिस पे इंडिया जो है रीस्ट्रक्चर करता है डेवलपमेंट फाइनेंस अपैरेंटिस जो डीपर और इफेक्टिव इंगेजमेंट की बात कर रहा है, एड्रेस करता है rapidly evolving newer competitive development financing landscape की बात करते हैं। और हमें अपने प्रोग्राम से भी सीखना चाहिए। इंडिया डेवलप करे अपना experience through evolving new like existing program जो खुद के प्रोग्राम अभी चल रहे हैं जैसे जाम ट्रिनिटी हो गया, आयुष्मान भारत हो गया और बड़े सारे इनिशिएटिव जैसे गति शक्ति हो गया। तो इससे भी सीखना चाहिए और ऑब्जर्व करना चाहिए पोर्टफोलियो और डेवलपिंग कंट्रीज़ के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव मॉड्यूल या फाइव मॉड्यूल क्या बोलते हैं इसको।
सोशल मीडिया पे कनेक्ट होना है मेरे साथ तो आप क्या कर सकते हो, आप डिस्क्रिप्शन पे जाओ, लिंक है Instagram का, Telegram का, आप चेकआउट कर सकते हो और आपको ऐसे ही कुछ डेली के मिल जाएंगे।
यहाँ पे आप चेकआउट तो डेली आती है वीडियोस, तो आपके लिए इजी रहेगी। इसी के साथ ही आपको जानना है माइक कौन सा यूज़ करता हूँ या बुक कौन सा यूज़ करता हूँ मैं, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे आप अमेज़ोन से बाय कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो।
तो इसी के साथ ही न्यूज़ ख़त्म होती है।